अधायगी का सधान दाज ओंकार दास माणिकपुरी की पहचान है। उनके अभिनाई कौशल का पर्चम रंग मंच से लेकर सिनमाई पर्दे तक लहराता है। ओंकार दास माणिकपुरी ने अपनी पहली फिल्म पीपली लाइव से धाक जमाई। नथ्था के किरदार ने ओंकार की जिंदगी बदल दी। भिलाई में जन में ओंकार दास माणिकपुरी गुदुरी के लाल है। बचपन अभाव में गुजरा, पाचवी तक ही पढ़ा ही कर पाई। शतीसकड में नाचा देखने और नुकड नाटक करने वाले ओंकार ने लंबा संगर्श किया। कभी किराने की दुकान पर नौकरी तो कभी किसी फैक्टरी में मजदूरी कर वो गुजर बसर करते थे। आखिरकार उन्होंने चतीसकड में लोग गीत का ग्रूप जोइन कर लिया। यहां कुछ आमदनी हुई तो भोपाल ने हबीब तन्वीर के ग्रूप से जोड़कर नाटक करने लगे। यहीं उनका नाटक पीपली लाइव फिल्म के निर्माता उन्हें देखा। उनकार दास बड़े परते बड़ाए और च्छा गए। साल 2022 में उनकार दास के अभिनैस सजी फिल्म भूलन दमेज को राश्ट्रिय फिल्म को रसकार से नवाजा गया। तो स्वागत कीजिए चतीसकड के देशी कलाकार उनकार दास मानिक पुरी जी का। शल्यवाजत के अभिनैस सजी फिल्म को रस्ट गए। सुआइ नवाजए घानवाजत दास में पूलन। वर्म भूलन दास गए। यालिए जोहार याजए चतीसकड गए। मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ New Jet in India टीम को उनके परवार को जो मुझे इस मंच पे आने का उसर दिया थैंक्यू बहुत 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 दन्यवाद ये वदाये इस मंच पे, मतलब बड़े मंच पे, बड़े पड़े पर कैसे पहुँचे आप? बच्पन से ये चाहते थे? जी यहां तक के पहुँचने का तो बहुत लंबी कहानी है मैं एक 36 गड़ में गरीब किसान के घर से मेरा जनम हुआ है मेरा जनम भुमी गाउं है यहां राइपूर दुर्ग राजनान गाउं के पास एक मौहभाठा गाउं है वहां मेरा जनम हुआ 1979 में और गरीब किसान होने के कारान मेरे माबाप हर साल पलाइन करते थे इस कारण मेरा पढ़ाई भी नहीं हो पाया लेकिन बच्पन से मैं बहुत चुलबूला था जैसे डिबबा हुआ रामलीला देख लिया बच्पन में तो उसका नकल करना नाचा देखा तो नाचा का नकल करना इस टाइप का मेरा स्वभाव था लेकिन इस्थाई हम 36 गड़ में रूक नहीं पाते थे हमारे माबाप जो है बच्पन से हमें पलाइन करने ले जाता था कभी महराष्ट चला गया वर्धा नाकपूर चला गया कभी और किसी सहर में चला गया ऐसे जाते रहें कि तो अ उनिस सव इक्यासी में मेरे माता पिता जी जो है उस छोटे से गाव माउह भाठा से भिलाई करने आया वहां मेरे पिता जी को एक प्राइबेट कंपनी में जोप लगा तो वहां पे हम इस्थाई हो गया और आज तक के भिलाई में गर आए तो भिलाई में आने के बाद फिर से मैं मतलब पढ़ाई तो करता नहीं था गुमता था माबाप काम में जाते थे और एक मेरा चोटा भाई था उसको लेकर मैं इधर इधर गुमता था उसका देखरेक करता था फिर आसपास वाले बोला कि तुम्हारे बच्चे जो बच्चा जो है वह उन्कार बहुत अच्छा है तो इसको बिगाडने मत दो इसको ए श्कुल में डालो तो मेरे माता पिता जी जो है ब पहले से तिसरी तक के, तो उस इसकूल में ले जाके मुझे भर्ती कर आया गया, तो वस वक्त तक के मेरा उम्मर बारह बास की हो गया था, क्योंकि मैंने दूसरी तक के महराश्ड़ में पढ़ाई किया, वहां से फिर वापस दितिस गर गाहां वाया माह बाथा, फिर मौहा भाठा में आके फिर पहली से चालू किया फिर दो तीन साल वहाँ पढ़के फिर भिलाई आ गया ऐसे ऐसे तो बारा साल को उमर में इस थाई रूप से पांच वी तक के मेरा पढ़ाई हुआ है भिलाई में उंकार जी ये बताईए क्योंकि पढ़ाई के आप चर्चा कर रहे हैं तो क्या अगर पढ़ाई अच्छे से हुई होती तो कला के क्षेत्र में और नाम हुआ होता यह दोनों अलग अलग चीज है मैं ऐसा समाजता हूँ कि हाँ ये भी बात सही है अगर मेरा पढ़ाई अच्छा से हुआ होता तो साइद मैं अभी जिस प्लेट फाम पे हूँ उसके लिए मुझे फैदा होता क्योंकि अंग्रेजी बोल सकता अच्छा से पढ़े लिखे तरीका से समझ के बात कर सकता था तो ये अभी थोड़ा खलता है कि मैं आगे पढ़ाई के नहीं कर पाया या पढ़ाई करते तो शाहिद इस फिल्ड में आते ही नहीं जी ये भी हो सकता है नहीं आ सकता था या उंकादाजी हम ये कह सकते हैं कि आपने अपनी प्रतिभाओं की पढ़ाई इतनी बाखुबी की है कि एक कैरेक्टर आपने नथा का जो कैरेक्टर आपने प्ले किया इतनी शिदत से आज तक आज तक याद करते हैं उस कैरेक्टर को यह कह सकते हैं कि आपनी प्रतिभा की इतनी बढ़ाई कही, आप स्टांडप कॉमेडन रहे, आपको डांसिंग का भी शोक था, आप कॉमेडी भी करते थे, थियेटर भी करते थे? जी, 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 हाँ, इसके लिए हम यह कह सकते हैं कि अगर मेरा परतिभा ही है जो यहां तक के मुझे ले आया है, क्योंकि जब मैं पहले सुरुवात में, जब माबाप, जब मैं हमारे अच्छतिस गड़ में गनेश पक्ष, दूर्गा पक्ष में नाचा या लोग गीत क प्रोग्राम होता था, तो उस समय मैं करिबन 13, 14, 15 साल का हो गया था, तो देखने जाता था नाचा, और राद भर देखके, जब सुबे मैं घर पे आता था, तो मेरे पिता जी, बोलता था कि तू राद भर नाच देखके आ रहा है, तो डाटता भी था, डाट सुनने को भी मिलता था, फिर एक दिन मुझे बोला कि देखना मस सिख, देखने के लिए देखने से कुछ नहीं होगा, दिखाना सिख, तो इस से फिर वो पहले अकासवानी रायपूर से गाना भी चलता था, रेडियो में, हमारे यहां के बहुंसे फेमस सिंगर थे, जैसे वोस हमारे साहू था, कुलेषवार तामराकार, तो इनके सब हम गाना सून सुन के, तो ऐसा सिखते गया, तो एक मेरा भाई था, चाचा का बेटा, एक गुरूप में वो अलाउंसमेंट करने जाता था, तो उन्होंने कहा कि चल मैं आद तुझे, अपने टीम में ले चलता हूं, उनके जो गाना बजाना रिहरसल चर रहा है, उसको देख रहा हूं, तो बहुत खूस हो गया मैं, तो डांस का रिहरसल चर रहा था, तो मैंने बोला कि मुझे भी डांस करना है, तो बोल तो दिया लेकिन उनके हिसाब तो मुझे नहीं डांस करने आता था, तो लोगों ने ह पार आई तो मैंने बोला मैं भी गाना गा सकता हूँ तो गाना गाने के लिए बोला गाया तो बनात और और बेट जया आरीया ते बहुत बहुत सुराष नहीं गा सकतता तो एक तरीका से मेरा बहुत जगा असी भी उड़ता था ना तो मैंने बहुत यहां चतितित गड़ में भी लोग गीत नाचे में बहुत ही इस्टेगल किया इस्टेगल करते करते एक मुझे एक हमारे ही बिंदनगर के पास रामनगर आए वहां एक टीम था नवा किसान करके तो उस टीम में गया वो भी टीम उस समय नय नय था तो वहां पिर मैं गया फिर कमेड़ी और मेडी करने लगा फिर मैं बुला है अब मझे लोग या लोग देखके मेरे चल-चलन को देखके ह। तो मैं कमेड़ी करना ही चालू करते हूण पिर यहां ओसी बीड़ा कि बिचल करता हूं उस समय नाचामे इसमे बॉसरा भी लोग ज़ी तकी कहीइ जो कहीइपे पैसा मील जाता था तो मुझो से सौभचास रुपया मिल गया वही बहूत होता था। या तो फिर एकत ऐसा होता था कि हमें खुद मतलब अपने जेव से खर्चा करके जो पचीस-पचास रुपया जेव में पड़ा हुआ है उसको कि मुझे सायद मंच में चांस मिल जाए कि इसलिए मेरे सी सिनियर को चाय नासता पानवान खिला देता था और कहता था कि मुझे गाना में हुता हुतार दो मैं यह गाना में डान्स करना चाहता हूँ तो अइसा करता था तो जब आप जाते थे राम लीला देखने आप ना जब अम अब कर दास में और gent Cam k Dunm 107 ओकट बड़ा फर्क है और साइद मैं सोचता हूँ कि जो मेरे पीता जी ने कहा था वो आज पूरा हो रहा है कि देखना मद सिखो दिखाना सिखो तो आज लोग देख रहे हैं तो उस बात को सोचके और मुझे बहुत खुशी भी होता है लेकिन क्या ओंकादाजी क्योंकि आपके अब लगातार जो है तरक्की आपने की है बहुत सारी प्रतिमाएं आप में थी लेकिन अगर मैं पीपली लाइव के एक रोल की बात करूँ वो क्या किस्सा था कैसे आपको वो पीपली लाइव का रोल मिला और जो आपने ऑडिशन द पताया कि लोगईत नवाकिसान में गुरूप में मैं था तो उस समय हमें 99 में एक नुकर नाटक लेफ्रोसी के उपर में करना था तो वो पोर्जेक्ट मिला हमें बीबीसी लंदन से तो उसका हमने के 36 गड में दूर्ग जीला के से हमने करिबन दोसाव गाव में सो किये थे और बहुत कुष्टरों के मरीज भी निकाले थे सबसे ज़्यादा हमने निकाले थे तीन टीमें हमारे टीम तो उसमें उस नुकर नाटक का जब समापन हुआ तो उस दिन चीप गेस्ट बन के हभीब सहब जी आये थे दूर्ग में दूर्ग साक्षार्था भावन में तो उ उन्होंने हमें पता चला कि हभीब सहब आया हुआ है हमने नाम सुना था देखा नहीं था तो जो उस टीम का हमारा डिरेक्टर था विवास उपाद्ध है उन्होंने कहा कि आज आप लोगों को ऐसा परफॉर्मेंट दिखाना है मंच पे कि हभीब सहब आया हुआ है तो हमने एक हमारा नाटक था नन्पन के भिहाओ हिंदी में कहें तो बाल भिहाओ तो उसके उपर में नाटक था तो वो नाटक हमने किया हभीब सहाब और उनके बेटी नगीन जी मा जी यह सब देख के बहुत हस्ते और उसके बाद पिर हमें उन लोगों ने चैन कर लिया अप आपके आपके एक दोस्त है उन्होंने आपके लिएक संदेश भिजाए जी वो सुनते है पहले जी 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 नमस्कार ओम जी ओमकारदास मानिक पूरी जी पिपनी लायो का वह सीन बड़ अच्छा जो रगुभाई की साथ आपने के था रगुभाई केते हैं यहार सरकार हम अपके आपके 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 आपक ये फिल्म आपने बहुत अच्छी की और बहुत सारी फिल्म आपकी यादगार है, मैं चाहτα हूँ कि आप इसी तरह काम करते हुआ है, सफल होते रहे। बहुत आपका ओमकार का ओमकार आप पुरही दुन्या में दंग का बच्छता रहें, और आप ओमकार दास, मानिक पुरी जी पूरी दुनिया में चाहे रहे हैं यही शुब काम नहीं है आप जी हो अजार हो साल यही तदिर से दुबा दे रहा आपका प्रेंट सुनेल पाल कोड़े से भाई यहीआ है तुब हैं क्यो मेरे बहुत अच्छी मीत्र हैं मुंबई में आपके साथ मिलते रहते हैं घर में बैठते हैं एक सां collar और हमने फिलिम भी किया है, दो-तीन फिलिम भी किया है, और बोलने के लिए बहुत-bहुत ठैंक्यू, और मैं मिलने वाला था आप से मिल नहीं पाया, अभी तेरा तारिक को आपके, चब दथारिक को जरूर मिलूंगा मैं आप से. आपके कुछ साथी यहां मी है? हाजी यहां भी है आप कपसे जान देन को लगबग 25 साल हो गया सर तो यह जो बता रहें सब कुछ सच सच बता रहे हैं यह एक्टिंग कर लें नहीं नहीं कभी ओंकार कभी जूट ने बोल सकता सर उनका जननी मने ने देखा है था जूट कभी ने बोलता बहुत श्रगल किया ह अपने समय में जैसा उन्होंने बता रहा था ना अभीपता नमीर जी के हां उनका जो ऑडिशन हुआ था अमिर खान जी की फिल्म के लिए तो यह वहां से ठक के वापस आ गया था कि अब मैं कलाकारी नहीं करना चाहता आलू प्याज का ठेला लेकर इधर घूबना चालो कर तो गार जूट कभी नहीं बोल सकता तो अब उसे पहले आलू प्याज के ठेले पर आगे थे जी हाँ यह यह दो हजार चे मैं ऐसा हुआ था कि मैं हभीप साहब जी से मैंने अड़ लिया था किसी बात को लेकर एक्टिंग एक्टिंग के बारे में बहस हुई तो वह को लेकर यह हुआ कि मतलब 36 गड़ का मैं रहने वाला हूँ आपको क्या पता है प्रिचाटिस गड़ में मैं परपला बढ़ा हूँ यह यह आपने तो खाली 36 गड़ के कलाकार को लाके काम कराया मैं तो इस टाइप को बहस हुआ फिर मैंने बोला कि अभीद दिवाली का भी बेचने लगा फिर बाद में उसमें भी मुझे लाब नहीं हुआ घाटा होते गया इस्तिती ऐसा हो गया कि अब खाने के लिए मौताज होने लगा पैसे के लिए खाने के लिए तो फिर बाद में कंसेक्शन साइड में ठेकादारी में काम करने चले गया कि वहां कम से कम कुछ तो मिलेगा तो उस समय मुझे पचास रुपय रोजी मीर रहा था तो वो काम करते करते मुझे भोपाल से ही फोन आया हमारे राम भाया है उन्होंने कहा कि अरे वंकार तुम्हें अमीर खान के फिलिम में ले रहा है और तुझे अक्त आउडिसन देने के लिए भोपाल ठालना है आ जाओ तो फिर चरंदाद चोर को सो ब कहा थ़ए तो हमने सबसे पहले डिख्यों में चरंदा चोर को सो कर के आनेग बात में भोपाल में दूसरे दिन हम tv के नया थेटर के सबी कला कार जो है आइब और जिसन देने गया यह टो भी कि नंबर आए मेरा नंबर आया है नहीं तो कास्टिंग डिरेक्टर पो बोला ओंकार जी आपका ला जाए तो मैं इस डर में कि यार आज मेरा ना चुक हो जाए इसलिए मैंने जल्दी जल्दी नहां के ना सेविंग किया ना कुछ नहीं बालवाल भी नहीं बनाया जै जैसा भी है कि वैसा पागलो जैसा मैं टेमपू बैटके चला गया अडिसन देने तो वहां मुझे इसक्रिप्ट दिया इसक्रिप्ट में सिर्फ दो लाइन लिखा हुआ था आपने पिपली लैप में देखा है कि जहां पे हम चौपाल यह में बैटके दो चार लोग गांजा पीते रहते हैं और खेती बाड़ी वाला काम होते रहता है तो उसमें एक डाइलक है काई भी या जोरू के मर्बे पे भी पैसा मिला था है का तो इस डाइलक को दो लाइन किते इतना ही था तो मैंने सोचा यार यह क्या डाइलक है इसमें इतना बोलके कैसे मैं चूप हो जाओंगा फिर मैंने उसको कम से कम 15 मिलट का इंपरवाइस किया और फिर ओ सुदीर चौक से जी ने काडिशन देने बाद में सब आइसे ही बोलते हैं कि फूचते नहीं है दुपारा कोई कॉल नहीं आता है तो यह धित ध्यान में ही नहीं था उसके दस दिन बाद मुझे फोन आया आमीर खान पो परेक्शन से सुधिर चौक से कही कि उंकार जी आपको नत्था के करेक्टर क एक छोटे भाई है आप और आपका फेमली रहेगा दो बच्चे एक वाइप और आपका भाई रहेगा मा रहेगा तो फिर सब कहने लगा ठेटर मेरे तू तो इस्टार बन गया अब तू इस्टार हो जाएगा लीड रोल मिला है मैं बोला क्या बात कर रहार मतलब अमीर खा तू मुझे वहाँ प्रोडेक्शन में बुलाया गया कास्टिंग के बाद तो मैं भी कास्टिंग में बैठता था और कीव देता था इसक्रीप्ट देखके तब विश्वास हुआ कि हा यार मैं लीड रोल में कास्ट हुआ हूँ और तब जा के आपको विश्वास होआ कि अमेर खान ने अपना रोल आपको दे दिया हाँ अब जब मैं एक हबते बाद करते हम अनुसर इजवी जी ने मुझे कहा कि यूंकार तूमसे आज आज आमिर खान बिकते मिलना चाहरा है तो मैंने बोला अच्छा हाहाा यामिर खाल मिलना चाहरा ठीक है मिलेंगे कोई बात नहीं कि मैं उसे 2006 में मिल चुका था हमारा सो देखने आया था वो मुंबई नहरू से सेंटर मेराज लगत तो मैं बोला इसके साथ तो मैं पहले फोटो की खीचा चुका हूं तो ठीक है ठीक है जाएंगे अब वहां गया तो उन्होंने कहा कि आए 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 ओंकार जी आपका आडिसन देखके बहुत अच्छा लगा और यह रोल में करने वाला था आपका आडिसन देखके तो मेरा हिम्मत नहीं हुआ कि रोल कर लूं तो मैंने कहा हां सर मैंने भी आपका वो फिलीम देखा है और जिसमें आप टेक्सी ड्राइवर रहते हैं तो बहुत अच्छा तो जो मेरे वाइप के रोल की है सालनी वस और हम बात करते थे कि यह फिलीम कौन देखने आएगा ना तो इसमें अमीर खान है, ना सालमान खान है, ना सारुक खान है, तुझे मुझे रगवीर रभा रदु को देखने कौन आएगा यारना गाना भी नहीं है तो हम लग तक तो और शूट के दवरान काफी तकलिप भी हुआ था कभी कभी ऐसा होता था कि दूप हो गया शूट करते-करते तो धूल धकार इतना और मैं तो उस फिलिम के लिए एक मेहना सूट चला था एक मेहना तक के सर में पानी भी नहीं डाला था नहाना तो दूर की बात है तिरी बरस कर लेता था और सिधा सेट पे जाता था और वही जो संघर्ष है वो आपको इस पड़ाब तक लेकर आया है अफसोस कि यहां वक्त हमारा खत्म होता हुआ लेकिन बहुत दौछ चुक्रिया उंकार जी हमारे साथ यहां जुडने के लिए और बहुत दौछ चुक्रिया ओपन माइक चतिसगर में आने के लिए थैंक माईको अपको आने के लिए और यहां लिए यहां जीएस जाओ तक्रिया ने ही आने एकार वी कर दोगित हैंक। झाल झाल